दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ यदि आप मुबाइल में वोइस देंगे बोलकर कुछ भी बोलेंगे हेलो या फिर किसी का नाम या फिर कुछ भी तो मुबाइल का लोग ओपन हो जाएगा उसमें कोई भी मुबाइल हो सकता है जुरूरी नहीं है कि आपके पास Xiaomi का मुबाइल है, Redmi का है या फिर Realme का या फिर Samsung का, Vivo का, Oppo का कोई भी मुबाइल हो आपके पास आप केवल बोलकर किसी भी मुबाइल के लोग को ओपन कर सकते है जिहां दोफता आपने सही सुना है बिलकुल आप केवल बोलेंगे जो भी मैं आपको कमांड बताऊंगा आगे वीडियो में उसको आप बोलेंगे और उसके बाद मुबाइल का जो लोग होगा वो ओपन हो जाएगा तो आप अपने वाले में ये ट्रिक कैसे यूज करेंगे जिससे कि आप इस काम को कर पाएंगे उसके लिए थोड़ा वीडियो को ध्यान से देखना अब दोस्तों किसी भी मुबाइल के लोग को खोनने के लिए आपको क्या बोलना है वो आपको कैसे सेट करना है उसके लिए थोड़ा वीडियो को ध्यान से देखना ओके आपको किस तरीके से पूरी कमांड सेट करने है किस तरीके से सेटिंग करने है उसको ध्यान से देखन जैसे या आप Hello या फिर किसी का नाम या फिर जो भी आप शैट करेंगे उसके बाद जैसे आप उस चीज को बोलेंगे अपने मुबाइल में जो आपका माइक्रोफोन है उसको मूँ पर लाकर तो आपका जो लोक स्क्रीन होगा वो ओपन हो जाएगा इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है एक application डाउनलोड करनी है जिसका नाम है voice screen lock unlock screen by voice इसको आप डाउनलोड करने के बाद open करेंगे जब आप इसको पहली बार open करेंगे इस तरीके से open होगी यहाँ पर कुछ permission मांगेगा इसको allow करेंगे इसके बाद यहाँ पर आएगा start लिखावा start पर click करे करेंगे इसके बाद permission को allow करेंगे इसके बाद फिर यहाँ पर start पर click करेंगे ओके इसके बाद कुछ permission है इसको enable करने के लिए बोलेगा enable permission पर click करेंगे और यहाँ पर इसको own कर देंगे इसके बाद आप बैक जाएंगे बैक जाने के बाद सबसे पहले दोस्त आपको क्या कर यहां पर आपको लिखा दिखाए देगा वोईस पासवर्ड ओके तो आप यहां पर अपना एक वोईस पासवर्ड बनाएंगे जैसे मैं यहां पर क्लिक करता हूँ और यहां पर मैं अपना एक पासवर्ड बना लेता हूँ हेलो अब जैसे मैंने हेलो बोला यहां पर आप देख सकते हो हेलो लिखावा आ चुका है तो जो भी आप बोलेंगे वह आपको यहां पर देखना है सही से लिखावा आया या फिर नहीं इसके बाद यहां पर आप करेंगे नेक्ट इसके बाद फिर यहां पर बोलेगा क्लिक म ही बोलना है जिस नाम का पासवर्ड बना रही हो फिर मैं यहाँ पर दुबारे बोलता हूँ है लो मैंने फिर से हेलो बोला यहाँ पर हेलो आ चुका ही लिखावा इसके बाद यहाँ पर कंफर्म करेंगे और यहाँ पर अब यह आप से पूछेगा है कि एक बैक पासवर्ड भूम बनाने के लिए यहिदी आप वह नाम भूल जाते हैं जिससे आप आपना password बनाते है तो फ्र आप अपने मोबाइल का या फिर किसी भी मॉबाइल का password कैसे करेंगे इसके लिए आपको यहां पर एक पिन बना लेना है, पिन पर जाएंगे, जैसे मैं यहाँ पर बना लेता हूँ, 11, 11, इसके बाद next, फिर यहाँ पर इसको दुबारे से enter करना है, 11, 11, इसके बाद confirm कर देंगे इसको, अब यहाँ पर कुछ question पूर्टा है, यदि आप इसको भूल जाते हो, तो फिर कैसे खोलेंगे, यहाँ पर आप कुछ भी ले लेंगे, जैसे मैं यहाँ पर लेता हूँ, movie का name, मेरी movie का नाम है, ABC या कुछ भी, इसको submit कर देंगे, इसके बाद यह पूर्टा है कि 5 नंबर का होना चाहिए, तो यहाँ पर df कर देंगे, इसके बाद submit कर देंगे इसको, अब यह set हो चुका हो, unlock sound भी आप डाल सकते हो, ओके, तो यह आप काम कर सकते हो, अब चलिए दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से यह आपके mobile में work करेगा, अब मान लीजे कि यहाँ पर मेरे mobile का password लग चुका है, अब मुझे अपने mobile का password open करना है, तो सबसे पहले मैं ऐसे दुबारे से दिखाता हूँ, मैंने lock लगाया, open किया, यहाँ पर पूर्टा है password के लिए, यहाँ पर click करेंगे, hello, तो password open हो चुका है, अगर दोस्तों कोई गलत password डालेगा, तो उस case में क्या होगा, जैसे मैंने password लगाया, अब मैं password डालता हूँ, सुमित, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, सुमित के नाम से password नहीं open होगा है, केवल hello के नाम से होगा, तो यहाँ आप password अपना भूल जाते हो, जो आपने बनाया, फिर यहाँ पर आपको एक option मिलेगा, यह, अब यहाँ पर आप pin जाल कर अपना password को own कर सकते हो, तो हैना दो दोस्तों बहुत ही कमाल के ट्रेकिस को आप यूज कर सकते हो, अपने मुगाल के अंदर, I hope दोस्तों यह वीडियो आपको बहुत आदा अच्छे लगए होगी, कुछ नया से खेंदों को मिला होगा, तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक करना, तो यह ता इस वीडियो में सुन मस्कार दोस्तों का दिन सुब।